साइंस में आप Fail हो गए थे, 34% मार्क्स थे आपके। और उसके बाद साइंस बायो लेके NEET जैसे एग्जाम में क्या था, मतलब वो
हाँ हाँ। एक दो हफ्ते तक टीचर्स से पूछे जा रहा हूँ ये होता क्या है, वो भी समझा समझा रहे हैं, समझ ही नहीं आ रहा मेरे कुछ हो क्या रहा है ये।
उस वक्त क्या एक एक्सपीरियंस रहा कि यार 9th में Fail होने की नौबत आ गई?
बहुत सारे मैंने गेम्स खेले उस बीच, लाइक बहुत सारे, ऑलमोस्ट पूरी पूरी सीरीज़ कंप्लीट कर दी मैंने गेम्स की। तो रेजिडेंट इवल सीरीज़ मैंने पूरी खेली थी, गॉड ऑफ वॉर सीरीज़ पूरी खेली है मैंने, मॉर्टल कॉम्बैट, टेकन पूरा खेला है मैंने, जीटीए।
स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं?
आपकी मैंने वो वीडियो देखी थी लास्ट दिन, नॉलेज का नहीं स्पीड का टेस्ट होगा, तो मैं इस हिसाब से मेंटली प्रिपेयर होके गया था कि जल्द से जल्द पेपर सॉल्व करना।
कंसिस्टेंसी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अगर आपको 12th के साथ में रिजल्ट चाहिए। तो अभी हमारे साथ में है निर्मल, जो हमारे ऑफलाइन के स्टूडेंट रहे हैं और साथ में उन्होंने ऑनलाइन भी कुछ लेक्चर्स देखे हैं रिवीजन के लिए, प्रैक्टिस के लिए विश्वास बैच से। और अभी इनका एक्सपेक्टेड स्कोर आ रहा है NEET 2024 में 680 मार्क्स। तो निर्मल, जैसा कि मैं अभी पॉडकास्ट से जस्ट पहले आपसे बात कर रहा था, अपना डिस्कशन हुआ, प्री डिस्कशन,
जी जी।
उसमें मुझे आपने बताया कि आपका 9th में
9th
साइंस में आप Fail हो गए थे, 34% मार्क्स थे आपके। और उसके बाद साइंस बायो लेके NEET जैसे एग्जाम में आ, इतना बढ़िया परफॉर्म करना, क्या था, मतलब वो कैसे Fail हुए थे, मतलब जानबूझ के हुए थे क्या?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। नहीं सर, वो लॉकडाउन फेज़ था, मैंने पूरे साल कुछ पढ़ा नहीं, दिन भर गेम्स एट्सेट्रा, मतलब सारी फालतू की चीज़ें, और स्कूल बिल्कुल भी नहीं गया।
हम्म।
और एंड में एकदम से मेरे ऑफलाइन पेपर हो गए थे, लाइक पूरे साल ऑनलाइन पढ़ाई और एंड का फाइनल पेपर था वो ऑफलाइन हो गया था।
अच्छा।
तो अब कुछ आता जाता था नहीं मुझे, एक चैप्टर पढ़ के गया था, एक दो चैप्टर जो और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा, तो जितना आता उतना लिख के आ गया था।
हम्म हम्म। नहीं वो ठीक है, बट ऐसा तुम्हें फील होता, मतलब उस वक्त क्या एक एक्सपीरियंस रहा कि यार 9th में Fail होने की नौबत आ गई एक ऐसे स्टूडेंट को, पेरेंट्स ने क्या बोला उस वक्त?
अ, सर वैसे उन्होंने इतना कुछ मेरे को ज़्यादा स्ट्रेस आउट किया नहीं, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, टेंथ में अच्छा परफॉर्म कर लेना, इतना लाइक स्ट्रेस नहीं दिया मुझे कि हो गया। वो ऑनलाइन था, उनको भी पता था पूरा साल ऑनलाइन कुछ पढ़ाई होती नहीं थी, आए दिन उनके सर्वर कट हो जाते थे, कभी वीडियो कॉल इंटरप्ट हो रही है, तो कुछ पढ़ाई हुई नहीं, तो उनको भी पता था कि इतनी यही स्कोर आना है, पास हो जाए वही बड़ी बात है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 स्कूल की तरफ से जो क्लासेस हो रही थी उनमें।
हाँ हाँ, तो वो ऑनलाइन थी शुरुआत में, वो अलग अलग ऐप्स पे, कभी इस ऐप पे कभी उस ऐप पे, तो ढंग से हुई नहीं क्लासेस।
हम्म। जैसे तुम 11वीं क्लास में आए, बहुत सारे बच्चे जब हम ये लिखते हैं कि 11वीं क्लास आपकी ख़राब हो गई है, तो 99% बच्चे कहते हैं कि हाँ सर मतलब कुछ भी नहीं आया।
680 मार्क्स तक तुम पहुँचे, तो 11वीं क्लास का एक्सपीरियंस कैसा रहा तुम्हारा?
सर जब पहले दिन आया था मैं बेसिक मैथ्स में, तब तो लाइक थोड़ा बहुत तो समझ आ रहा है कि मोस्टली वो टेंथ का क्वाड्रेटिक वगैरह था। उसके बाद जब पहली chemistry की क्लास हुई थी सर, उसमें मुझे कुछ भी समझ नहीं आया कि मोल क्या है, gram atomic mass, electron, proton, कुछ आइडिया नहीं, कुछ समझ नहीं आ रहा।
हम्म। हम्म हम्म।
एक दो हफ्ते तक टीचर्स से पूछे जा रहा हूँ ये होता क्या है, वो भी समझा समझा रहे हैं, समझ ही नहीं आ रहा मेरे कुछ हो क्या रहा है ये।
हम्म।
पर धीरे धीरे वो आदत हो गई फिर और कोप अप कर लिया।
ऑल राइट। नहीं तो एक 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 फैक्टर होता है कि जैसे हम लोग 11वीं क्लास में बच्चे ऐसे होते हैं कि यार बहुत जोश के साथ में तैयारी करने आए और एक महीने तक कुछ समझ में नहीं आया, फिर छोड़ दी और फिर दूसरे काम में लग गए।
हम्म हम्म।
तो तुम तुमने अपने आप को कैसे मोटिवेट किया उस टाइम पे?
सर मेनली मम्मी पापा ने ही वही मोटिवेट किया मुझे कि मार्क्स नहीं आ रहे, कोई इतनी टे, बड़ी टेंशन वाली बात नहीं है। डेली वो डेली बस जो सर पढ़ाते थे वही आके मैं रिवाइज़ कर लेता था।
हम्म।
धीरे धीरे करके अपना आप ही चीज़ें चीज़ें समझ में आने लग गई कि हाँ ये यहाँ पढ़ा था। ऑटोमेटिकली चीज़ें लाइक ईजी लगने लगी, फिर समझ आने लगी। पीरियोडिक टेबल पढ़ा, उससे काफ़ी हद तक मुझे समझ आ गया था कि हाँ chemistry वर्क कैसे करती है, उससे बहुत हेल्प हुई थी मेरी।
हम्म। हम्म बारहवीं क्लास के साथ में ही अ, मतलब ट्वेल्थ के साथ में ही सेलेक्ट हो रहा है और अ, साथ में इसको रिजर्वेशन का बेनिफिट भी मिलेगा, बट इसको उसकी ज़रूरत नहीं है, बहुत मेहनत की है। ग्यारहवीं क्लास तुम नहीं कर पाए थे, तो बारहवीं में कैसे किया उसको कॉप अप?
बारहवीं में मेनली टेस्ट और रिवीजन, mittalsir वो डेली देते थे ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी, उससे लाइक मेरा इलेवेंथ पूरी रिवाइज हो गई थी ऑलमोस्ट, बायो पूरी रिवाइज हो गई थी, chemistry हो गई थी, physics भी सर जब केशव सर पढ़ाते थे तो वो इलेवेंथ को भी ऑलमोस्ट सारे कंसेप्ट पैरेलल में पढ़ा देते थे।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
जैसे अगर आते साथ उन्होंने एनएलएम सिखा दिया था, उसी में फ्रिक्शन सिखा दिया था उन्होंने, फिर वो
किस चीज़ में?
इलेक्ट्रोस्टैट्स में ही मतलब काफ़ी मतलब सब चीज़ उन्होंने कनेक्ट करके बता दी थी कि जो इलेवेंथ में पढ़ा था वो यहीं पढ़ना है।
ओके।
ग्रेविटेशन को पूरा कनेक्ट कर दिया था इलेक्ट्रोस्टैट्स से।
हम्म।
और जैसे कुछ चैप्टर जो वीक थे उसके लिए उन्होंने एक्सेस भी दे दिया था वो physics बिना पेन के, उससे सर पूरी इलेवेंथ मेरी ट्वेल्थ के अंदर ही रिवाइज हो गई थी। तो लाइक हाँ सर, मेनली सर इलेवेंथ बहुत अच्छी हो गई थी physics मेरी उससे।
उससे बहुत फ़ायदा हुआ तुम्हें? अच्छा, physics बिना पेन के तुम NEET kaka JEE App के थ्रू कर लेते।
हाँ हाँ, वो जो सर ने एक्सेस दिलवाया था तो उससे पूरी physics में रिवाइज हो गई थी पूरी।
अच्छा, तुम मतलब देखो तैयारी के टाइम में ऐसा नहीं होता है कि यार कोई एक बच्चा दो साल तक पूरा फोकस होके मेहनत होके पढ़ पाए, कुछ डिस्ट्रैक्शन आए तुम्हारे?
हाँ सर, मेनली वीडियो गेम्स,
अच्छा।
बहुत सारे मैंने गेम्स खेले उस बीच, लाइक बहुत सारे, ऑलमोस्ट पूरी पूरी सीरीज़ कंप्लीट कर दी मैंने गेम्स की। आ, कुछ वेब सीरीज़ भी देखी थी उनके पूरे पूरे सीजन्स मैंने कंप्लीट।
वीडियो गेम्स के नाम बताओगे कुछ?
हाँ सर, रेजिडेंट इवल सीरीज़ मैंने पूरी खेली थी, गॉड ऑफ वॉर सीरीज़ पूरी खेली है मैंने, मॉर्टल कॉम्बैट, टेकन पूरा खेला है मैंने, G T A one two one two तो नहीं खेली, थ्री खेली है, San Andreas, Vice City, almost सारे गेम मैंने हंड्रेड हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर रखे हैं।
कंप्लीट कर रखे हैं?
हाँ, इलेवन ट्वेल्थ में ही।
<laughs> तो भाई जो बच्चे देख रहे हैं ना वो आ, मतलब मैं देखता हूँ ना कि पॉडकास्ट सुनते हैं और उसके बाद में वो उसका नेगेटिव एस्पेक्ट लेके जाते हैं और वो इम्प्लीमेंट करते हैं कि भाई पढ़ना नहीं है। और जो है वो NEET का टॉपर था, उसके 680 मार्क्स थे, उसने कहा था कि भाई गेम सीरीज सारी पूरी करनी है तब सिलेक्शन होगा।
गेम खेल।
तो मेरे मतलब मैंने ये देखा कि किसी गेम को कंप्लीट करना तो बहुत टफ होता होगा। या
हाँ लाइक एंड में उसका like main story line complete करना <laughs> इजी होता है, एंड के जो साइड टास्क होते हैं उनको कंप्लीट करने में बहुत टाइम लग जाता है।
तो तुम प्रैक्टिस कब करते थे क्वेश्चन की physics chemistry biology में?
वो टाइम मैनेज हो जाता था।
टाइम मैनेज कर लेते थे। इंस्टाग्राम आईडी थी तब तो तुम्हारी?
हाँ थी, फिर वो आपने ही बंद करवा दी थी और वो अभी भी बंद है, मैं अभी भी नहीं चलाता इंस्टाग्राम तो।
अच्छा, मैंने कब बंद करवाई थी, किस टाइम पे?
अराउंड जनवरी में, लास्ट ईयर जनवरी में, तो तब से मैंने उसको एक्टिवेट ही नहीं करी है।
हम्म। ओके, ठीक है, ठीक है। आ, जैसे तुम्हारे साथ में तुम्हारे स्कूल के टाइम में भी कुछ और बच्चे होंगे जिन्होंने साइंस बायो लिया होगा, तुम्हारे अलावा और कितनों का सिलेक्शन हो रहा है तुम्हारे स्कूल से?
सर मुझे कुछ आइडिया नहीं है, मेरी किसी से बात नहीं होती स्कूल में। लाइक टेंथ तक तो सेम स्कूल थी, उसके बाद टेंथ में मेरी बात लाइक नाइन्थ टेंथ ऑनलाइन, तो वैसे कुछ बात होनी नहीं थी, और फिर स्कूल चेंज हो गई तो उसके बाद भी कोई बात हुई नहीं मेरी किसी से।
ओके, क्या एक सक्सेस सीक्रेट तुमको लगता है जो NEET एस्पिरेंट्स को ध्यान में रखना चाहिए? क्योंकि बारहवीं के साथ में 680 मार्क्स लाना अपने आप में आसान चीज़ नहीं है। मतलब ड्रॉपर्स भी 2 3 4 5 ड्रॉप करने के बाद भी यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। What is the reason that you strongly feel कि यार ये रीज़न है मेरी सक्सेस का, और बाकी लोगों को क्या करना चाहिए?
सर मेनली कंसिस्टेंट रहना चाहिए डेली। लाइक मेरा ऑपरेशन हुआ था, उसके बाद एक डेढ़ हफ्ते तक मैंने कुछ भी, सर मेरे नेज़ल सेप्टा में डेविएशन था तो उसको सीधा कराने के लिए DNS.
ऑपरेशन किस चीज़ का? ठीक है, DNS, deviated Nasal septum होता है। मेरा तो अभी भी ऑपरेशन बाकी है, मेरे को करवाना पड़ेगा।
तो एक हफ्ते तक वो पूरा ब्लॉकेज था तो कुछ पढ़ा नहीं था मैंने, तो वो जो फ्लो था ना वो फ्लो टूट गया था और एक महीने तक भी लिटरली कुछ पढ़ नहीं पाया था। उसके बाद जाके फ्लो मेंटेन होता, जो फ्लो बन जाता है ना सर वो टूटना नहीं चाहिए। अगर वो मेंटेन हो रहा है उसको मेंटेन ही रखिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो मुझे यही लगती है।
तो हॉस्पिटल में तुम वो मतलब कुछ कंटेंट मेमोराइज करते थे?
नहीं सर मेरे को तो होश ही नहीं था हॉस्पिटल में।
होश ही नहीं था 7 दिन तक, मतलब कुछ ऐसा?
नहीं, एक दिन का मेरा ऑपरेशन था, उसके बाद मुझे होश तो था नहीं, मुझे घर पे ले आए थे। और जब मेरी नाक हुई मेरे पूरे नोज़ पैक थी तो उसमें मुझे कुछ सांस आनी नहीं थी, मुझे मुंह से ही सांस लेनी थी, उसमें गला भी सूखता है, तो लाइक मेरा बिल्कुल भी पढ़ने का मन बिल्कुल भी नहीं हुआ कि इसमें कैसे पढ़ूँ।
हम्म।
तो एक हफ़्ता मैंने वहाँ पे कुछ पढ़ा नहीं, वहाँ पे गेम्स खेलना स्टार्ट कर दिए, वो ईजी होते हैं। तो एक हफ़्ता वहाँ खेला, फिर दो हफ्ते हो गए, तीन हफ्ते हो गए, एक महीना हो गया, फिर रियलाइज़ हुआ कि बहुत समय वेस्ट कर दिया इस चीज़ में। फिर उसको वापस से लाइक ट्रैक पे लाने में बहुत टाइम लग गया, उसमें काफ़ी टाइम वेस्ट हो गया। जो एक पहले से बना हुआ था ना फ्लो, वो टूट गया था।
देखो वैसे तो निर्मल ऑफलाइन का स्टूडेंट है तो स्टूडेंट के बारे में पता होता है कि यार कौन क्या कैसे कर रहा है, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती है जो बच्चे लास्ट में आके बताते हैं। अगर ये पहले उसने मुझे बताई तो मैं इसको पीटता, बट ठीक है, <laughs> अब इसके टाइम में इसने जो किया अच्छी बात है, अंत भला तो सब भला वाली बात है।
आउटडोर गेम्स नहीं खेलते थे तुम कुछ भी?
आउटडोर गेम्स पहले नहीं, आउटडोर गेम में ज़्यादा नहीं खेलता था।
कभी खेला तो कौन सा खेला? क्रिकेट ही खेला होगा।
हॉकी।
हॉकी?
सिक्स सेवेंथ में।
अच्छा।
उसके बाद छोड़ दिया था।
कहीं खेलने गए उसके बाद हॉकी में आगे?
हम्म, नहीं सर, लॉकडाउन आ गया तो उसके बाद से सब कुछ ही बंद हो गया था।
हम्म हम्म हम्म,
सिक्स सेवेंथ में खेला जो खेला था।
ठीक है। अच्छा जैसे अपने इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल्स होते हैं वो वहाँ से अ, सर क्वेश्चन देते हैं डेली बेसिस पर।
हम्म हम्म।
और अ, मैंने भी तुम लोगों को कौन कौन चैप्टर पढ़ाए थे?
Sir chemical bonding, equilibrium, P block वो इलेवन ट्वेल्थ का, और सॉल्यूशंस।
हम्म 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 हम्म। नहीं तो जैसे मॉड्यूल के अलावा कोई ऐसी बुक्स है जो तुमने फॉलो करी हो, जो NEET kaka JEE की बुक्स हो, जो ऑनलाइन यूज़ होती है?
हाँ सर। आ, सर क्यू बैंक्स यूज़ करी थी और वर्ड टू वर्ड, और वो रैंक बूस्टर्स जो एंड में दी गई थी वो।
क्यू बैंक जो भी एनसीईआरटी वर्ड टू वर्ड के नाम से आते हैं। हम्म। अच्छा अ- अभी इस साल बाकी बच्चों को नहीं दी थी, मतलब ऑनलाइन उसको बंद कर दिया था इस साल, अब वापस उसको लाएंगे हम लोग जो रैंक बूस्टर बुक्स है। वो बेसिकली उसमें क्या होता है कि हर चैप्टर के बीस से तीस क्वेश्चन होते हैं।
हाँ।
ठीक है, एंड और तो उससे उससे रिवीजन में हेल्प मिली रैंक बूस्टर से तो?
और हाँ सर, लाइक बीस से पच्चीस क्वेश्चन सेलेक्टेड उससे, लाइक जल्दी जल्दी रिवीजन हो गया था एंड में काफ़ी ज़्यादा। लाइक इतने अब पूरे क्यू बैंक उठाएंगे तो उसमें सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन, अब कौन सा करे कौन सा ना करे, तो उसके अंदर कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन है कि ये कर लेना है तो हो गया चैप्टर आपका।
हम्म हम्म। कई लोग बोलते हैं जैसे हम लोग हॉस्पिटल में गए, हमारा तो ऑपरेशन हो गया और अ, तो कौन ही पढ़े, मतलब मैंने ऐसा देखा है लोगों का छोटा मोटा एक्सीडेंट भी हो जाता है तो लोग बाग पढ़ना छोड़ देते हैं, है ना। ऑपरेशन तो बहुत एक सेकेंडरी एस्पेक्ट है, बट तुमने रिकंसिस्टेंट किया अपने आप को। Consistency is saying again and again कि कंसिस्टेंसी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपको ट्वेल्थ के साथ में रिजल्ट चाहिए, जैसे नेक्स्ट ईयर से हम प्लान कर रहे हैं कि हम इलेवन ट्वेल्थ के बैचेस को भी ऑनलाइन लाएंगे, ये हमारा प्लान है, but consistency is very important. Dropper बच्चा क्या करता है ना, कई बार खुद का दिमाग लगा लेता है कि नहीं यार ये नहीं करना वो करना, अब ये गेम भी खेल रहा है, ऑपरेशन भी हो रहा है, बट उसके बाद भी कंसिस्टेंट है, तो that is very important thing. वो मेरे को लगता है कि एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है। अच्छा मुझे बताओ कि आ, जैसे तुम मेरे साथ में ग्रुप में कनेक्टेड थे,
हाँ, डेली मैसेज हो रात को सोने से पहले कि आज क्या किया क्या नहीं किया।
है ना? हाँ, आज क्या किया, तो उससे हेल्प मिलती है तुम्हें?
हाँ सर, उससे लाइक ये रहता था ना कि हाँ भाई मेरे को डेली इतना तो पढ़ना ही है कि सर को बताना पड़ेगा, वरना आपको वॉइस मैसेज आता था, कि इतने घंटे पढ़ने से कुछ नहीं हो जाए।
हाँ।
शुरुआत में तीन से चार घंटे था, फिर वो सात आठ घंटे तक चला गया था कि लाइक डेली तो भेजना ही है अब सर, वरना फिर मैसेज कर देंगे कि आज का नहीं आया है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक वो एक रहता था।
हम्म हम्म हम्म, तो भाई ये जो चीज़ है ना, ये ऑनलाइन स्टूडेंट्स के साथ में भी होती है, ऑफलाइन के साथ में भी होती है, बट इंपॉर्टेंट चीज़ कंसिस्टेंसी है, चाहे वो फियर से आए, चाहे वो इंस्पिरेशन से आए, चाहे वो मोटिवेशन से आए, चाहे वो फैमिली कंडीशंस की वजह से आए, चाहे फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से आए, टीचर्स को देख के आए, बैचमेट्स को देख के आए, सीनियर्स को देख के आए। अगर आपके पास में इंस्पिरेशन है, अगर आपके पास में मोटिवेशन है, क्योंकि समय की कीमत वो कंसिस्टेंट लोग ही कर पाते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ ना कि वक्त नूर को बेनूर बना देता है, फ़कीर को हुजूर बना देता है। वक्त की कद्र करे बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। हो सकता है कि आज आप अपने घर वालों की नज़र में, अपने फैमिली की नज़र में, समाज की नज़र में कोयले हों, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंट रहकर अगर मेहनत करते हैं तो आप भी कोहिनूर बन जाएंगे। आ, निर्मल, कोई ऐसी चीज़ आ, जो तुम्हारे बारे में नहीं पता या वो तैयारी को हैम्पर कर रही थी, अपार्ट फ्रॉम गेम्स के अलावा, जो तुम्हें लगता है कि यार ये भी मुझे शेयर करनी चाहिए, ऐसा भी हो जाता है लाइक that?
हाँ सर, उठने और सोने का कोई शेड्यूल ही नहीं था, ना उठने का ना सोने का, खाने पीने का कुछ भी शेड्यूल नहीं था। तो इससे लाइक टाइम वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है कि कभी आप सुबह लेट उठ गए तो आपने रात को प्लान किया था कि मैं सुबह उठ के ये करूँगा, अब आप सुबह उठ ही लेट गए तो फिर वो पूरा दिन ही बेकार जाता है कि आप जो आपने डिसाइड किया था आप वही नहीं कर पाए। रात को ही डिसाइड किया कि ये करूँगा लेकिन नींद आ गई तो उस चक्कर में वो नहीं हो पाया।
अभी जब तुम यहाँ आए थे तभी तुम्हारे अलार्म बज रहे थे।
हाँ, सात बजे का।
<laughs> ये उसी टाइम के अलार्म सेट किए हुए हैं क्या तुमने?
हाँ, लाइक मैंने सात बजे का लगा रखा था कि इतने बजे से इतने बजे ये करना है, लाइक ऐसा कोई फिक्स शेड्यूल नहीं था।
ओके।
लाइक सात बजे का था, तीन बजे का था कि अब ये करना है, अब ये करना है।
अच्छा, उठने के अलावा भी अलार्म तुम अपने आप को शेड्यूल में सेट करने के लिए यूज करते थे।
हाँ। हाँ, लाइक सिंपल इतना कोई टाइट शेड्यूल नहीं कि इतने घंटे से इतने घंटे, लाइक बस वो अलार्म बज जाता था, पता चलता था कि अब ये स्टार्ट करना है।
ठीक है।
वो अलार्म दूसरा बजा कि भाई ये स्टार्ट करना है, उस अलार्म के बजने से पहले पहले ये वाला टास्क कंप्लीट करना है।
स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं?
Sir stress management से स्ट्रेस मुझे इतना होता नहीं था यूजुअली, लाइक मार्क्स कम भी आ गए तो इतना, क्योंकि सर मम्मी पापा कुछ मुझे इतना स्ट्रेस देते नहीं थे। अगर जैसे कभी मेरे मार्क्स कम भी आ गए तो वो कहते थे अगले उसमें कर लेना, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे कम आ गए NEET में अच्छा परफॉर्म करना है।
हम्म।
और NEET से पहले भी वो मेरे को लाइक NEET से पहले मुझे बहुत स्ट्रेस हो रहा था एक दिन पहले कि क्या होगा क्या नहीं होगा, आउट ऑफ सिलेबस से आ गया तो क्या होगा। मुझे सबसे मेन तो मुझे ये जिसको हटा दिया अगर उससे आ गया और मेरे को पहले पेपर पे वही सवाल दिख गया तो क्या होगा मेरा।
हाँ, जिसको हटा दिया है।
पर मम्मी ने कहा कि इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अगर आउट ऑफ सिलेबस आया तो सबके लिए आउट ऑफ सिलेबस आएगा, टफ आया तो सबके लिए आउट ऑफ टफ आए, वो सबके लिए टफ पेपर आएगा।
हाँ हाँ। टफ आएगा, हाँ।
और आपकी मैंने वो वीडियो देखी थी लास्ट दिन पे कि नॉलेज का नहीं स्पीड का टेस्ट होगा, तो मैं इस हिसाब से मेंटली प्रिपेयर होके गया था कि जल्द से जल्द पेपर सॉल्व करना है, और उसके बाद भी मेरा पेपर छूट गया था। लाइक ये प्रिपेयर तो था कि हाँ भाई टाइम कम मिलेगा, पर फिर भी मेरा टाइम पता नहीं कैसे कम पड़ गया।
ओ, मतलब तुम और बेटर कर सकते थे स्कोर।
हाँ, अगर टाइम मिल जाता तो। सवाल तो सारे ईजी थे, physics में दो सवाल छूट गए क्योंकि टाइम ही नहीं मिल पाया, biology मैंने बहुत टाइम लगा दिया।
ओ एम आर भरने में कि गलत ना हो जाए स्ट्रेस में एक एक ओ एम आर को इतना धीरे धीरे भरा, पर उससे एट द एंड physics का मेरा ऑप्शनल वाला सेक्शन बहुत हद तक छूटा हुआ ही था।
हम्म
एंड के थर्टी मिनट्स के अंदर मैंने किया होगा physics का मेजर पोर्शन, तो उसके अंदर बहुत एरर्स हो गए मेरे से, मेनली जो physics में मेरे कम आए,
हम्म लैक ऑफ टाइम की वजह से।
लैक ऑफ टाइम।
तो जैसे अभी सेल्सियस में आ, जो ऑफलाइन जहाँ तुम ये तुम जो टी शर्ट अभी देख रहे हो, अच्छा ये टी शर्ट जब तुम्हें मिली थी आ, तुम दो साल से पहन रहे हो उसे?
हाँ, दो साल से पहन रहा हूँ।
तो इस टी शर्ट को पहनने के बाद स्टार्टिंग में कुछ इंस्पिरेशन मिला कि आई हैव टू जस्टिफाई?
हाँ, लाइक अगर जैसे सब देख रहे हैं कि ये कैसा ये स्टेथोस्कोप लेके घूम रहा है, आगे नहीं ले पाया तो लाइक कुछ तो करना ही, दिखाना है कि हाँ भाई टी शर्ट पे स्टेथोस्कोप है, तो बाद में भी स्टेथोस्कोप पहनने का मौका मिले, ये नहीं कि सिर्फ टी शर्ट पे ही रह गया स्टेथोस्कोप।
हम्म
तो एक ये लाइक आप पह, सुबह पहन रहे हो, आपको स्टेथोस्कोप सामने दिख रहा है, तो एक अपने आप में मोटिवेशन है ये एक।
जो यंग जनरेशन होती है उसका सबसे कीमती गहना होता है स्टेथोस्कोप, जिसको कमाने में रातें और दिन दोनों ही काली होती है। वो कहते हैं ना कि वक्त की इज्जत और बेहिसाब मेहनत, उगता सूरज और ढलती शाम, ये दिन और रात को एक ही जानता है। ये स्टेथोस्कोप है साहब, बहुत कुछ माँगता है। जैसे अभी यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बाहर से भी पढ़ने आते हैं, राजस्थान के बाहर से भी पढ़ने आ रहे हैं, और भी, भी कई बच्चे आ रहे हैं ऑफलाइन पढ़ने, लगभग हर स्टेट से इंडिया के अब यहाँ पर ऑफलाइन बच्चे पढ़ते हैं।
हम्म हम्म।
तो what you suggest them कि जो बच्चे ऑफलाइन आ रहे हैं यहाँ पे सब अच्छा है कि क्या?
हाँ सर, अच्छा है सर, सारे टीचर्स आपसे कनेक्टेड रहते हैं एंड टू एंड, आपको कुछ भी प्रॉब्लम है आप उनको जाके बता दी <clears throat> आप उनको जाके बता दीजिए, वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं।
हम्म।
जैसे मैंने mittalsir से पूछा था कि सर ऑपरेशन पहले करवाऊँ या अभी करवाऊँ, उन्होंने कहा था बाद में करवाना, बाद में करवाना, क्योंकि सर वो सही भी था, क्योंकि उस टाइम इलेवेंथ के कुछ ऐसे चैप्टर जैसे रोटेशनल चल रहा था, एस एच एम वेव्स, तो अगर सर वो छूट जाता तो सर मुझे नहीं लगता मैं कोप अप कर पाता। तो जब इलेवेंथ के कुछ ईजी जैसे ट्वेल्थ, सॉरी ट्वेल्थ में जब ई एम वेव्स पे आ गए थे, जो ईजी ईजी से चैप्टर्स है जिसमें लगा स्किप भी कर दो लाइक, और chemistry में सरफेस chemistry चल रहा था, तो सर ने कहा था कि अभी करवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ईजी सा चैप्टर है, दो तीन दिन में हो जाएगा। तो ये एक पर्सनल लेवल पे बहुत अच्छी हेल्प थी मेरी।
अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग बात मैं बताऊँ, जैसे निर्मल ने भी जो टी शर्ट पहन रखी है ना, वो टी शर्ट है काफ़ी पुरानी हो गई है, अब दो साल से पहन रहा है। तो आप देखोगे ना कि बहुत सारे फोटोज़ में, बहुत सारे इंटरव्यूज़ में कुछ लोग बिल्कुल नई नई ड्रेस पहन के आते हैं ना, तो इंस्टीट्यूट वाले उनको वो उसी टाइम पे देते हैं, वो वहाँ के स्टूडेंट होते नहीं हैं। ऐसा गुमराह करने के लिए NEET में ऐसा हो रहा है। इवन मैंने ऐसा पढ़ा अभी कि जम्मू कश्मीर में कुछ इंस्टीट्यूट्स ने ऐसे बच्चों की फ़ोटो लगा दी जिसमें से एक तो कोई आतंकवादी था जो पाकिस्तान का था, और एक हाँ, और एक कोई ऐसा था जिसकी डेथ हो चुकी है और उसको सिलेक्शन जो है दिखा दिया।
हाँ, वो मैंने न्यूज़ में सुना था वो।
तो ये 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 हालात हैं। बट ऑथेंटिक लोग जो होते हैं, जो ऑथेंटिक स्टूडेंट होते हैं, वही आपको उसका ट्रू फीडबैक दे सकते हैं। आ, तो Nirmal I wish you all the best और आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत बढ़िया कॉलेज मिले और आप आगे बढ़ो अपनी लाइफ में।
Thank you sir.
फाइनल वर्ड्स आपकी तरफ से to your juniors that you want to.
Sir mainly मेरा वर्ड यही रहेगा सर, कंसिस्टेंट रहना सबसे इम्पोर्टेंट है। वो फ्लो एक बार आपका अगर इलेवेंथ में बन जाता है उसको सर किसी भी कॉस्ट पे सर तोड़ना नहीं चाहिए सर, उसको वापस रिबिल्ड करने में बहुत समय वेस्ट होता है। और NEET में लाइक पैनिक बिल्कुल नहीं, मैं ओवर एक्साइटमेंट में आ गया था पेपर देख के। लाइक पेपर ईजी था वहाँ पे, मेरे को दिखा बहुत ईजी पेपर है, ओवर एक्साइटमेंट में आ गया, तो उस चक्कर में जो दिखता दिखता सवाल था जो एकदम ईजी था सर वो भी गलत हो गया।
कौन सा ऐसा सवाल था?
सर एक गॉस का एक्सक्लूसिव कॉम्पिटिटिव प्रिंसिपल था और एक स्पिंडल फाइबर्स किस में अटैच होते हैं सर, सबसे इजी क्वेश्चन वो गलत करके आ गया। मैं प्रोफेज में या मेटाफेज में वहाँ पे बस कंफ्यूज हो गया जल्द जल्दबाजी के चक्कर में। और फेलिंग भी क्या होता है मैं यही भूल गया, मतलब मेरे को याद था, मैं एक दिन पहले पढ़ के गया हूँ, अब वहाँ पे उसने दोनों एग्जाम में ऐसी चॉइस दे दी और मैंने ओवर थिंक कर लिया।
हम्म
मेरे को पहले पता था कि एक्वस होगा, फिर मैं सोचा एल्कलाइन भी हो, एल्कलाइन भी हो सकता है, एक्वस होगा, एल्कलाइन होगा, और एंड में मैंने एल्कलाइन लगा दिया, पता नहीं क्यों वो, क्योंकि मैम वो कह रही है टाइम कम है, उन्होंने बोला वन आवर लेफ्ट, तो वो एक अपने आप में एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर देता है।
एल्कलाइन कर दिया फिर तो। हम्म।
सर पैनिक नहीं होना चाहिए पेपर में, वरना पेपर ही NEET का सर बहुत ईजी आता है।
हम्म पेपर NEET का बहुत इजी आता है, 2025 में भी आसान होगा और 2026 में भी। ज़रूरी ये है कि आप उस इजीनेस को अपने दिमाग में मेंटेन रखें, एंग्शियस ना हो, कंसिस्टेंट रहें, शांत रहें और अपने टीचर्स को शिद्दत से फॉलो करें। Thank you.